बात करेंगे crypto market के बारे में। जून मंथ स्टार्ट हो चुका है और स्टार्टिंग में ही फर्स्ट वीक के अंदर हमने इतना बड़ा गेम देख लिया। आपको पता है Binance और एसईसी का क्या कुछ चल रहा है। एसईसी की जहां तक हम बात करते हैं, attack on Binance, Coinbase, XRP Ripple, ठीक है, और ये हमने पहले भी देखा है, 2022 में भी देखा है, ठीक है। और इसका जो इम्पैक्ट है वो मार्केट पे इमीडिएटली हमको देखने को मिला, $2000 का ड्रॉप देखने को मिला और आज वापस बिटकॉइन का प्राइस $2000 पंप हो गया। जहां गिरे थे वहीं से वापस ऊपर आ गए। $26,900 पे अभी बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है। 27,300 के हाई लगा दिए, कहां से? 25,300 से। तो बिटकॉइन ने एक तरह क्विक जवाब भी दे दिया कि बिटकॉइन इतना कमजोर नहीं है कि कोई भी आएगा कुछ भी करेगा और मार्केट को डंप कर देगा। नहीं, मार्केट डंप जरूर हुआ, मानते हैं इस बात को, लेकिन ये जो क्विक रिएक्शन दिया है बिटकॉइन, ये जवाब दिया है कि भैया अभी रुको, हम भी पिक्चर दिखाने वाले हैं, ठीक है। और अभी पिक्चर अभी बहुत बड़ी है, पिक्चर आग, अगले बुलरन में आपको बड़ी पिक्चर दिखेगी, लेकिन जो रिएक्शन दिया है वो बड़ा गजब का रिएक्शन है बिटकॉइन का, है ना। तो अब यहाँ पे ये इतना बड़ा गेम हो गया Binance एसईसी की वजह से, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं मार्केट के अंदर, है ना। Binance के साथ पूरी crypto कम्युनिटी है, जहां एक तरफ उम्मीद ये थी कि Binance से अच्छा खासा वॉल्यूम निकलेगा, लेकिन अच्छा खासा वॉल्यूम नहीं निकला, थोड़ा बहुत निकला है, ठीक है, लेकिन फिर भी एक बहुत अच्छा Binance की सिचुएशन अभी भी है। पूरी crypto कम्युनिटी Binance के साथ है, क्योंकि नंबर वन एक्सचेंज है और Binance के साथ सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है पूरी crypto कम्युनिटी का। ये तो हो गया करंट जो पिछले दो दिन में हुआ है। परसों हम गिरे और आज हम वापस आ गए मॉर्निंग तक, है ना। तो अब आगे क्या हो सकता है वो बात कर लेते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगले जो कुछ दिन हैं 13 14 तक आपको अवेयर रहना अगर आप मार्केट में ट्रेड कर रहे हो तो। आपके साथ डिस्कस पहले भी किया है कि 13 और 14 जून की जो डेट है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। और इस बार एफओएमसी कोई अलग डेट पे नहीं आ रहा है, पीछे की डेट पे नहीं आ रहा है, या मतलब गैप हो दोनों के पीछे, नहीं। 13 को सीपीआई डेटा आएगा तो भैया 14 को एफओएमसी का डिसीजन भी आ जाएगा। क्विक रिएक्शन, क्विक रिजल्ट मिलेंगे दोनों दिन, और दोनों दिन बड़े भारी भरकम है। और अभी वो दिन आने से पहले जो पहले के दिन है उसमें और भी बड़ा गेम हो सकता है। बिटकॉइन के लेवल 30,000 में भी जा सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी नीचे जाना था वो नीचे होके आ गया है, ठीक है। हो सकता है पंप, जो वॉलेटिलिटी का लेवल है ना वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा अब अगले 3-4 दिन, जब तक एफओएमसी का डिसीजन नहीं आता 14 जून तक, है ना। ये वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी और इस वॉलेटिलिटी का आप बेनिफिट भी उठा सकते हो।
इसी वॉलेटिलिटी का आप अगर आप समझते हो मार्केट को तो आप अच्छी अर्निंग भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप नहीं समझते, आपको ट्रेड आपने गलत लगा दिया तो ईजिली लिक्विडेट हो जाओगे, क्योंकि मार्केट इन अगले कुछ दिनों में और भी बड़े गेम कर सकता है, है ना। हो सकता है पॉसिबिलिटीज़ हैं कि थर्टी थाउजेंड बिटकॉइन हमको दिखा दे। जो मंथली कैंडल आ, हम देख रहे हैं अभी, एक बार उस मंथली कैंडल का लेवल थोड़ा सा ऊपर होने की देर है बस। अब वो लेवल ऊपर होगा कैसे? ऑलरेडी हमने मई मंथ देखा, सात परसेंट गिरा मार्केट बिटकॉइन मई मंथ के अंदर, जैसा हमने डिस्कस किया था। अब थर्टीन फोर्टीन जून, ये मिड का टाइम हो गया जून का, और उसके बाद का टाइम और भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि उसके बाद और भी अच्छा पंप आ सकता है बिटकॉइन में। तो उम्मीद यही है, अगर उसी ट्रैक से बिटकॉइन चलता है तो उम्मीद यही है कि सीपीआई डेटा और एफओएमसी से पहले तीस हज़ार तक बिटकॉइन पहुंच सकता है, थर्टी थाउजेंड डॉलर हिट कर सकता है। लेकिन मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आप अपनी भी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जब ऐसी डेट्स आती है नज़दीक तो जो चार्ट्स में दिख रहा होता है, जो मार्केट में चल रहा होता है, वो भी बदल जाता है कभी-कभी, क्योंकि मार्केट चकमा भी दे देता है। लेकिन वो चकमे वाला जो सीन होगा वो भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको अवेयर रहना है थर्टीन फोर्टीन जून के लिए, सीपीआई डेटा और एफओएमसी के लिए। और मे बी अगर बिटकॉइन उसी ट्रैक पे रहा तीस हज़ार इन डेट से पहले या इन डेट तक, या उन डेट्स के बाद अगर सीपीआई डेटा, क्योंकि डिपेंड करता है सीपीआई डेटा कितना आएगा, वो भी बहुत मैटर करता है। ये एट्थ महीने का अब आने वाला है, पिछले सात महीने जो से जो सीपीआई डेटा आ रहा है वो बिल्कुल बिटकॉइन के लिए अच्छा रहा है। क्या इस बार भी कम आएगा? क्या इस बार भी इन्फ्लेशन गिरेगा यूएस का, यूएस सीपीआई डेटा जो है? उसके बाद डिपेंड करता है एफओएमसी के क्या एक्शन होंगे, डिपेंड करता है सीपीआई डेटा के ऊपर। जो नंबर आएगा उसी हिसाब से एफओएमसी का ये एक्शन देखने को मिलेगा। और अगर ये दोनों सीपीआई नंबर कम आता है, उसके बाद इंटरेस्ट रेट वही 25 बीपीएस हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो फिर चीज़ें ठीक हैं बिटकॉइन के लिए, बिटकॉइन पंप दिखा सकता है, ठीक है। अब वेट यही करना है, अगर ट्रेड कर रहे हैं तो थोड़ा अवेयर रहें। बाकी जो अपडेट रहेंगी हम अब नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। I hope इस वीडियो में आप समझ गए होंगे। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी crypto में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।